जिस उत्तर प्रदेश में एक वक्त था कि माफियाओं के घर बैटकर पुलिस वाले चाय पीते थे जिस उत्तर प्रदेश की तस्वीर ऐसी थी कि माफियाओं पर एक्शन लेने से पहले हर पुलिस वाला दस पार सोचता था और action होता भी नहीं था, लेकिन फाइलों में action के नाम होते थे उसी उत्तर प्रदेश की तस्वीर CM योगी आदितनाथ ने ऐसी बदली कि आज हर को यही कह रहा है कि जब से CM योगी उत्तरप्रदेश में आ गए हैं, तब से उत्तरप्रदेश की तस्वीर सच में बदल गई है इसमें लोगों के इलावा पुलिस वाले भी शामिल हो गए आपको याद हो कि धोजा रोहर के बाद CM योगी आदितनात ने 9 UPSTF के साथ 7-17 जबाजों को उत्करिश पुलिस पदत से इस बाढ़ना बाजा है इसमें दो पुलिस वाले शामिल हैं जिसमें अनुराग आरे और विमल कुमार का नाम शामिल है सबसे पहले अगर अनुराग आरे की बात करूँगी तो आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले बरेली से एक सीरियल किलर की घटना सामने आई थी जिसमें की एक साइको किलर यानि की कुलदीब गंगवार का नाम सामने आया था कुल्दीब गंवार एक साइको किलर था जिसने एक्यासे दिन में नौ महिलाओं की हत्या की थी ये नौ महिलाएं गायब कैसे हुई थी इनकी हत्या कैसे हुई थी किसी को नहीं पता था लेकिन जिस टीम को उस सीरियल किलर की जांच में लगाया गया उस टीम में अनुराक आरेश शामिल थे जिन्हों ने इस सीरियल किलर को पकड़ा और उसके बाद कुलदीब गंगवार को सजा दिलाई गई हाला कि इस केस की अभी कारवाई जारी है ये केस सुनने में जितना सीधा लगा ये केस उतना सीधा था नहीं क्योंकि कुलदीब गंगवार ने अपनी जो एक मांसिक्ता की कहानी बताई थी उस कहानी की पीछे कई राज ऐसे थे जिसने पुलिस का सर्चक्रा दिया था लेकिन अनुराक आरे ने अपनी टीम लगाई और जिसमें अनुराक आरे ने खुद इस केस की कारवाई थी इसके बाद अब अगल विमल कुमार की बात करूँ तो आपको साल 2023 फरवरी कमाईना याद होगा जब अतीक अहमद का बेटा यानि की असत अहमद का एंकाउंटर हुआ था असत अहमद के एंकाउंटर में जो टीम लगाई गई थी उस टीम में विमल कुमार भी शामिल थे जिनको आज के दिन सीएम योगी आदितनात ने पुलिस पदक्त से नवाजा है और साथ ही इन दो पुलिस अफसरों की जम कर तारीफ की है धजार उहड के बाद मुख्यमंत्री योगी आदितनात ने 9 यूपी स्टीएफ के साथ साथ 17 जाबाजों की तारीफ की और उन्होंने यही कहा कि एक वक्त उत्तर प्रदेश का वो था जब माफियाओं पर एक्शन लेने से हर पुलिस वाला कत्राता था और आज एक वक्त है जब कोई भी माफिया इस समय उत्तर प्रदेश से सामने निकल कर आता है और पुलिस वाले उस पर तुरंट एक्शन ल खुले आम सडकों पर घूमता था और आज जोत्र प्रदेश की तस्वीर वो है जब कोई भी माफिया या कोई भी माफिया से जुड़ा इंसान किसी भी लड़कियां किसी भी महिलाओं को आख उठा कर देख नहीं सकता है आज ध्वजा रोहड के बाद सीम योगी आदितनात ने देश को वही तस्वीर दुबारा दिखाई कि इन दो पुलिस अफसरों ने निडर हो करके एक सीरियल किलर को पकड़ा और जिसने अती कहमत जिसका एक वक्त पर प्रियागराज में दबबा हुआ करता था उसके बेटे और उस पर हर किसी का दिल करता है कि जब भी उत्रप्रदेश से किसी भी माफिया का अंत हो या कोई भी गुंडा जेल की सालाखों के पीछे जाए उस पर उनकी तारिफ करने का दिल करता है